Hello friends, welcome to YouTube channel EDUCATION NIKETAN. Back to back दो डिसीजन BPSC के अगेंस्ट में गए हैं और दोनों ही जो डिसीजन थे उसमें डिसीजन करता जो थे वो थे जस्टिस चक्रधारी शरण सिंह। कल जो एपीओ के लेकर डिसीजन आया है उसमें पटना हाई कोर्ट ने एपीओ बहाली मामले में BPSC पर कड़ी टिप्पणी की और प्रारंभिक परीक्षा रिजल्ट में संशोधन करने का आदेश जारी किया। साथ ही कहा कि BPSC एक समझदार एवं जिम्मेदार संवैधानिक संस्था है, उसे पता है कि आगे क्या करना है। हाई कोर्ट की इस टिप्पणी के तुरंत बाद BPSC ने मंगलवार से शुरू होने वाली एपीओ की मुख्य परीक्षा अगले आदेश तक स्थगित करने का निर्णय लिया। कोर्ट का कहना था कि एपीओ बहाली के लिए जारी विज्ञापन के तहत रिजल्ट घोषित किया जाए। विज्ञापन में कहा गया था कि रिजल्ट जो नंबर ऑफ सीट्स है उसके 10 गुना घोषित होगा और ईच सब्जेक्ट कटऑफ की बात नहीं कही गई थी, यानी कि जीएस और लॉ में अलग अलग कटऑफ की बात नहीं कही गई थी, जबकि रिजल्ट जो जारी किया गया था वो एग्रीगेट, एग्रीगेट कटऑफ के साथ साथ ईच सब्जेक्ट कटऑफ के साथ जारी किया गया था। तो इस पे आयोग ने फटकार लगाई कि आपने अगर जो नोटिफिकेशन में जो बात कही है, नोटिफिकेशन के बाद उसमें परीक्षा होने के बाद बदलाव नहीं कर सकते। आप परीक्षा के पहले तक अगर चाहें बच्चों को सूचित कर दें तो बदलाव कर सकते हैं, किंतु जब आपने परीक्षा नोटिफिकेशन पर करा ली और रिजल्ट देने के बाद आप कोई नया रूल लागू नहीं कर सकते हैं। न्यायमूर्ति चक्रधारी शरण सिंह ने की एकल पीठ ने तीन अलग अलग मामले पर एक साथ सुनवाई के साथ ही कोर्ट ने तीनों मामले का निष्पादन कर दिया। BPSC ने पाँच सौ तिरपन एपीओ बहाली के लिए गत 6 फरवरी को प्रीलिम्स की परीक्षा, सॉरी, विज्ञापन प्रकाशित किया था और 7 फरवरी को इसकी प्रीलिम्स की परीक्षा हुई थी। ये दो अलग-अलग न्यूज़ में उसी चीज़ को अलग-अलग तरीके से समझाया गया है। मेन बोन ऑफ कंटेंशन था कि रिजल्ट 10 गुना जारी किया जाए और इस सब्जेक्ट की कटऑफ की जो क्राइटेरिया लगाई गई है उसे हटा दिया जाए। यानी कि आप अगर आप चाहो तो मैं 54 पेज की जो रिट पिटीशन फाइल हुई थी मैं उसकी कॉपी भी आपके साथ साझा कर सकता हूँ। ये रिट पिटीशन की कॉपी है जो कि छात्रों ने फाइल की थी। इसमें छात्रों ने अपने मार्कशीट और सारी चीज़ें साझा की हैं, उनके प्रेयर्स क्या थे। एक इसमें आयोग ने और गलती की थी कि नोटिफिकेशन में कहा गया था कि जीएस की परीक्षा 100 नंबर की होगी और लॉ की परीक्षा 150 नंबर की होगी, जबकि जब प्रश्न पत्र दिया गया तो उसमें लिखा हुआ था कि लॉ की परीक्षा में भी 100 प्रश्न हैं और सबके मान बराबर हैं। इसको लेकर भी कन्फ्यूजन हुआ था, लेकिन बाद में आयोग ने इस पर एक नोटिफिकेशन जारी कर इस बात को क्लियर किया था कि जो लॉ की परीक्षा है उसमें जो प्रश्न है वो समान अंक, यानी कि वो एक अंक के नहीं है, 1.5 अंक के हैं।
जैसे आप देख सकते हो कि इन्हें लॉ में 91 नंबर प्राप्त हुए हैं, जबकि जीएस में मात्र 30 नंबर प्राप्त हुए हैं। एग्रीगेट 121 है। अब कट ऑफ से इनके अधिक नंबर हैं, फिर भी इनका रिजल्ट इसलिए नहीं हुआ क्योंकि इनके जीएस में चार फोर्टी परसेंट मार्क्स नहीं बन रहे हैं। तो ऐसे ही अभ्यर्थियों ने केस किया था कि जब आपने प्रीलिम्स में बताया ही नहीं प्रीलिम्स से पहले नोटिफिकेशन में कि ऐसा करना है, तो जिनका लॉ बहुत अच्छा था, जिन बच्चों को निगेटिव मार्किंग थी, उन्होंने जीएस में बहुत कम स्कोर किया क्योंकि उन्हें पता था कि एग्रीगेट के रूप में वो पास कर जाएंगे। तो इसलिए पटना हाई कोर्ट ने आयोग को फटकार लगाई और कहा कि जो भी नियम आप नोटिफिकेशन में देते हो उसी के आधार पर परीक्षा होनी चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि बाद में आप उसमें बदलाव कर लें, और ख़ासकर प्रीलिम्स की परीक्षा होने के बाद। तो जो लोग कहते हैं कि BPSC पटना हाई कोर्ट से कोई भी डिसीजन अगेंस्ट में नहीं जा सकता, उन्हें पता होना चाहिए कि अगर आपके आर्गूमेंट में दम है, रेशनल है, तो डिसीजन आपके फेवर में जा सकता है और BPSC के अगेंस्ट में जा सकता है, जिसका कि दो बैक टू बैक जो डिसीजन आए हैं हाल ही के दिनों में, वो इस बात के प्रमाण हैं।